दोस्तों, बच्चे हो या बड़े, दूध सभी के लिए फायदेमंद होता है। इसके सेवन से कई तरह की परेशानियां दूर होती है। इसलिए कई health एक्सपर्ट्स बच्चों से लेकर हर उम्र के लोगों को रोजाना दूध पीने की सलाह देते हैं। Friends, दूध कई तरह के पोषक तत्वों जैसे कैल्शियम, पोटेशियम, प्रोटीन, फास्फोरस इत्यादि से भरपूर होता है। यह हमारे हड्डियों को मजबूत करने से लेकर शरीर के अन्य परेशानियों को दूर करने में भी लाभकारी होता है। दोस्तों, डॉक्टरों का कहना है कि दूध हड्डियों के साथ साथ हमारे मांसपेशियों को भी मजबूत बनाए रखने में लाभकारी होता है। इसमें मौजूद मैग्नीशियम और कैल्शियम हमारी हड्डियों को मजबूत करता है। साथ ही यह हड्डियों से जुड़ी कई परेशानियों को भी दूर करने में लाभकारी है। हालांकि Friends, दूध का सेवन सीमित मात्रा में करने की सलाह दी जाती है। आइए दोस्तों, आज के अपने इस वीडियो में हम आपको doodh peene ke fayde और नुकसान दोनों के बारे में जानकारी देते हैं। तो चलिए फिर शुरू करते हैं इस वीडियो को। पहले बात करते हैं दूध पीने के फायदे के बारे में। दोस्तों, दूध पीने से हमारे स्वास्थ्य पर कई तरह के फायदे हो सकते हैं। इससे हड्डियां मजबूत होने के साथ साथ हड्डियों से जुड़ी कई परेशानियां दूर होती है। साथ ही यह कई अन्य समस्याएं जैसे मोटापा, दिल से जुड़ी बीमारी, दांतों की समस्या को दूर करने में प्रभावी होता है। आइए आपको इसके बारे में थोड़ा विस्तार से बतलाते हैं। Friends, दूध पीने से हड्डियों और मांसपेशियों में काफी ज्यादा लाभ मिलता है। दरअसल दूध में कैल्शियम और मैग्नीशियम भरपूर रूप से मौजूद होता है, जो हमारे मांसपेशियों और हड्डियों की मजबूती को बढ़ाने में लाभकारी है। इसके अलावा यह बढ़ती उम्र में होने वाले ऑस्टियोपोरोसिस और फ्रैक्चर से बचाव करने में आपकी मदद कर सकता है। इसलिए दोस्तों, हो सके तो रोजाना कम से कम एक गिलास दूध अपने डाइट में जरूर शामिल करें। दोस्तों, शरीर के बढ़ते वजन को कम करने में भी दूध आपके लिए प्रभावी हो सकता है। दरअसल दूध में भरपूर रूप से प्रोटीन मौजूद होता है, जो वजन को घटाने और नियंत्रित करने में आपकी मदद करता है। रोजाना एक गिलास दूध पीने से बार-बार खाने की इच्छा कम होती है। ऐसे आपके शरीर का वजन नियंत्रित हो सकता है। अगला फायदा है दोस्तों, दिल से जुड़ी समस्याओं को दूर करने में दूध बहुत ही ज्यादा लाभकारी होता है। खास तौर पर अगर आप लो फैट milk का सेवन रोजाना करते हैं तो यह हृदय रोगों के जोखिम को कम करने में प्रभावी होता है। Friends, रोजाना एक गिलास दूध पीने से डायबिटीज के खतरे से बचा जा सकता है। दरअसल दूध में मैग्नीशियम, कैल्शियम और पोटेशियम होता है, जो आपके शरीर में मौजूद ग्लूकोज टॉलरेंस और इंसुलिन सेंसिटिविटी को कंट्रोल कर सकता है। दूध का सेवन करने से इसमें मौजूद फैटी एसिड टाइप टू डायबिटीज के खतरे को कम कर सकता है। अगला फायदा है, पेट की समस्याओं को भी दूर करने के लिए दूध काफी ज्यादा फायदेमंद होता है। यह अपच और एसिडिटी को दूर करने में प्रभावी है। दरअसल दूध में एंटासिड का प्रभाव होता है, जो अपच और एसिडिटी से राहत दिलाने में प्रभावी होता है। अगर आप पेट की समस्या से जूझ रहे हैं तो गर्म दूध के बजाय ठंडे दूध का सेवन करें, इससे आपको एसिडिटी से राहत मिल सकती है। दोस्तों, इसके अलावा दूध के कई अन्य फायदे हैं, जैसे दूध ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है, स्किन को साफ करने में प्रभावी होता है, स्ट्रेस को कम करता है और डिप्रेशन से राहत दिलाने में भी दूध हमारी मदद करता है। और चलिए अब बात करते हैं दूध पीने के नुकसान के बारे में। दोस्तों, दूध स्वास्थ्य के लिए फायदेमंद होने के साथ साथ कुछ लोगों के लिए नुकसानदेह भी हो सकता है। जैसे कि दूध में लैक्टोज होता है, जो कुछ लोगों को पाचन से जुड़ी परेशानी उत्पन्न कर सकता है। खासतौर पर जिन लोगों को लैक्टोज से एलर्जी की परेशानी होती है, उन्हें इस तरह की समस्याएं होने की संभावना ज्यादा होती है। दूसरा नुकसान है, दूध से एलर्जी की परेशानी होने पर कुछ लोगों का इम्यून सिस्टम भी प्रभावित हो सकता है। दोस्तों, डॉक्टरों की सलाह रहती है कि दिन में तीन गिलास से अधिक दूध का सेवन नहीं करना चाहिए। इससे सेहत को कई अन्य समस्याएं जैसे अपच, गैस, आलस इत्यादि की समस्या हो सकती है। तो उम्मीद करते हैं Friends, आप सभी को हमारे वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। और दोस्तों, ऐसे ही ज्ञानवर्धक वीडियो देखते रहने के लिए आप हमारे इस चैनल Gyan Manthan को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और देखते रहिए, जानते रहिए। धन्यवाद। जय हिंद।